खुशबू इस वक्त हमारे साथ गाजियाबाद से हैं। खुशबू, अपना सवाल करिए।
हाँ जी।
हाँ जी।
हाँ जी, मैं ये पूछना था, मेरे सीने में ना दोनों तरफ दर्द होता है, दाएं बाएं दोनों तरफ, और गले में बलगम जैसी रहती है।
जी डॉक्टर अनिल शर्मा।
बिल्कुल, जैसा मैंने पहले भी बताया, अगर जरा भी डाउट है, बुखार, खांसी, सांस की तकलीफ, सिर में दर्द, नाक में गले में कोई तकलीफ, टेस्ट का चेंज होना, स्मेल होना, किसी भी तरह के लक्षण हैं, जब तक प्रूव नहीं हो जाए हम उनको आज की तारीख में covid ही मान के चलते हैं। तो आप 3 से 5 दिन वेट करें, अपना ये RTPCR जल्दी से जल्दी कराएं। और दूसरी बात, अगर RTPCR negative भी आ जाता है तो ये प्रूव नहीं है कि आपको covid नहीं है, क्योंकि 100 में से सिर्फ 70% लोगों को, जो covid के 100 मरीज हैं उनमें से 70 में ही RTPCR positive आता है, 30% में covid होते हुए भी RTPCR negative आ सकता है। तो कम से कम अगले 5-7 दिन तक आप मान के चलें, अगर इनमें से कुछ भी लक्षण है तो आप covid से अफेक्टेड हैं। अगर बुखार है तो क्रोसिन लें, RTPCR कराएं, अपने डॉक्टर को संपर्क करें।
जी, और इस बीच लगातार कॉलर हमसे जुड़ रहे हैं। अजय इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अजय, अपना सवाल करिए आप।
जी सर, जैसे मैं मेंटली मतलब दिमाग की दवा हमारा चल रहा है, तो सर कोरोना का इंजेक्शन मैं ले सकता हूँ? सर जैसे दिमाग का हमारा।
जी ठीक है, डॉक्टर आशीष जायसवाल जी, आप जवाब दीजिए।
हाँ जी, आप ले सकते हैं। कोई भी जो दवाएं आप जो भी हम लोग साइकियाट्रिक दवाएं ले रहे हैं उसमें कोरोना वैक्सीनेशन का कोई कॉन्ट्राइंडिकेशन नहीं ना। इनफैक्ट जो लोग इकोस्प्रिन भी ले रहे हैं वो भी अपना कोरोना का vaccine ले सकते हैं। बस एक जो थोड़ा कॉशन का बात यह है, जो लोग स्टेरॉइड ले रहे हैं, जैसे कोई बीमारी में हम लंबे समय से स्टेरॉइड ले रहे हैं, अगर वो स्टेरॉइड का डोज आपका 10 मिलीग्राम से ज्यादा है तो आप अपने डॉक्टर से संपर्क करके वैक्सीनेशन लें। अगर एक खून को पतला करने की दवा वॉरफेरिन आती है, अगर आपका वॉरफेरिन वाली दवाओं पे या कोई और एटिपिकल ऐसा किसी जो खून को पतला करने वाली दवाएं और जैसे और हो सकती है, उनको जब आप लें तो आप अपना PT INR का टेस्ट करा के अपने डॉक्टर से संपर्क करके वैक्सीनेशन लें। यही 2-3 ऐसी चीजें जो हैं, जो लोग इम्यूनोथेरेपी पे हैं, जो लोग कैंसर की दवाएं ले रहे हैं, जो कि इम्यूनोथेरेपी वाली कैंसर की दवाएं हैं, वो भी अपने डॉक्टर से ही पूछ के वैक्सीनेशन के। इसके अलावा कोई भी जो भी दवा आदमी ले रहा है वो अपना वैक्सीनेशन ले सकता है, वैक्सीनेशन सेफ है और कोई ऐसा इंटरेक्शन नहीं है।
जी डॉक्टर अनिल शर्मा, आपसे मेरा एक सवाल है कि जो फंगल इन्फेक्शन के केसेस सामने आ रहे हैं, क्योंकि इसमें ज़्यादातर वो केस हैं या तो जो कोरोना बीमारी से जूझ रहे हैं, रिकवर हुए हैं, डायबिटिक केस हैं, तो ऐसे में हर किसी के मन में ये सवाल है, क्योंकि एक पैनिक की सिचुएशन बनी हुई है, ऐसे में एहतियातन कौन सी वो सावधानियां हैं जो बरतनी है ताकि ऐसे किसी भी इंफेक्शन से दूर रहा जाए?
जी, सबसे पहले तो अपनी इम्यूनिटी बढ़ानी है, उसके लिए प्रोटीन का जैसे दाल का इस्तेमाल खूब करें, अंकुरित चना मूंग खूब करें। जो नॉन वेजिटेरियन लोग हैं वो अंडा, चिकन, फिश खा सकते हैं।
जी ठीक है।
सब्जी, सलाद, फलों का खूब सेवन करें तो हेल्थ अच्छी रखे। ब्रीथिंग एक्सरसाइज करें अपना, तो ये तो लाइफ स्टाइल का हो गया। और दवाइयां, सप्लीमेंट अगर जरूरत लगे, डॉक्टर बोले तो उनको दवाइयां लेनी है। और अपनी कोई भी कोमॉर्बिड कंडीशन जैसे डायबिटीज, ब्लड प्रेशर या हार्ट की कोई भी दवाई या खून पतला करने की दवाई, जो भी दवाइयां हैं वो बंद ना करें, कोमॉर्बिड कंडीशंस को कंट्रोल में करके रखें।
ठीक है। हम्म हम्म
खून पतला करने की दवाई एस्प्रिन, क्लोपिडोग्रेल, टिकाग्रेलॉर, ये जो दवाई है कंटिन्यू करें। वारफेरिन, एसिट्रोम दवाई अगर ले रहे हैं तो PT-INR check करें, अगर 3 से कम है तो vaccine ले सकते हैं। उसके अलावा एक और खून पतला करने की दवाई होती है जिनको आप नोवल ओरल एंटीकोगुलेंट्स बोलते हैं, डेबिगाटन जो है, रिवरक्साबैन है, एपिक्साबैन है, अगर वो ले रहे हैं तो सुबह vaccine लगाएं, उसके बाद वो डोज ले सकते हैं, बाकी कोई मना ही नहीं है।
जी
इवन जो दूध पिला रही है माताएं बहनें वो भी vaccine ले सकती है।
ठीक। हम्म।
परवाह देश की, सोमवार से शुक्रवार रात 10 बजे TV9 Bharatvarsh पर।